Before and after का इफेक्ट आप देख सकते हैं अपनी आंखों से। एक तरफ एल्युमिनियम का बर्तन बिल्कुल काला जला हुआ मोटी परत वाला है और दूसरी तरफ बिल्कुल चकाचक चमक रहा है।
नमस्कार दोस्तों, ashus cooking magic से मैं आशु आज आपके लिए बहुत ही कमाल के हैक का वीडियो लेके आई हूँ। aluminium की कढ़ाई, एल्युमिनियम का बर्तन, एल्युमिनियम का भगोना, अगर पीछे से आपका इस तरह का जल के काला कोयला हो गया, उस पर मोटी सी परत जम गई है, तो बिल्कुल भी घबराने की बात नहीं है। आज के वीडियो में मैं आपको इसको साफ करने का बहुत ही आसान और सही तरीका बताऊंगी। ये तरीका मेरा खुद का ट्राइड एंड टेस्टेड है। मैंने पहले भी बहुत तरह के हैक के वीडियोस डाले हैं जो आप लोगों ने बहुत पसंद किया। उन्हीं वीडियोस के नीचे आप लोगों ने मुझसे रिक्वेस्ट की कि मैं आप लोगों को aluminium की कढ़ाई या फिर एल्युमिनियम के बर्तन को साफ करने का तरीका बताऊं। तो आज ये बर्तन साफ करने के लिए मेरे पास एल्युमिनियम का कोई बर्तन नहीं था, तो मैंने अपनी मेड का बर्तन मांगा और वो बर्तन साफ करके मैं आपको दिखा रही हूँ। तो जी हाँ, वो मेरे बर्तन धोती है, मैं आज उसके बर्तन को साफ करके आपको दिखा रही हूँ। तो वीडियो बिल्कुल ट्राइड एंड टेस्टेड है, कोई फेक वीडियो नहीं है। तो वीडियो को देखने के लिए आप अंत तक मेरे साथ बने रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।
तो चलिए साफ करते हैं एल्युमिनियम के इस जले हुए बर्तन को। बहुत ही पुराना बर्तन है ये, इस पे बहुत मोटी सी परत जमी हुई है, काली सी। तो इसको हम गैस के ऊपर रख के दो से तीन मिनट के लिए फुल फ्लेम पे इसको अच्छे से गर्म करेंगे, जब तक कि इसमें से बढ़िया सा धुआं नहीं आने लगेगा। तो आप देख सकते हैं लगभग दो से तीन मिनट हो चुका है। फुल फ्लेम पे हमने इस बर्तन को खूब अच्छे से गर्म कर लिया है। खूब तेज़ इसमें धुआं आ रहा है। इससे क्या होगा कि जो ये मोटी सी परतें जो इसके ऊपर जमी हुई है वो धीरे धीरे छुड़ाने में आसानी होगी। तो किसी भी पकड़न से या फिर डस्टर से आप इसको पकड़ें, क्योंकि ये बर्तन काफ़ी ज़्यादा गर्म है। अपने आप को बचाइएगा, आपका हाथ ना जले, आप खुद भी ना जले। तो चलिए अब हम इसको साफ़ करते हैं। कपड़े से पकड़ के मैं अब चाकू की सहायता से जो ये मोटी सी परत है इसको मैं स्क्रैच करके निकाल दूंगी। तो आप देखिएगा इसे निकालना कितना आसान है, कितनी मोटी परत है जिसको कि मैं इस तरह से निकाल रही हूँ, वरना इसे साफ़ करने का और कोई दूसरा तरीका नहीं है। ये बिल्कुल ऑथेंटिक तरीका मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। पाँच मिनट लगेगा इस सारे जो ये मोटे मोटी सी जो परत है इसको हटाने के लिए। तो इसको मैं इस तरह से चाकू की सहायता से अच्छे से स्क्रैच कर करके निकाल दे रही हूँ। कढ़ाई हो आपके पास, कोई भगोना हो, फ्राई पैन हो, एल्युमिनियम का जो भी बर्तन हो, उस पर मोटी जमी हुई परत को साफ करने का सिर्फ और सिर्फ यही एक तरीका है। यहाँ पे देखिए हैंडल के पास ये बहुत मोटी सी लेयर जमा हो जाती है, कितने आराम से ये परत दर परत निकलती जा रही है। आप खुद देख सकते हैं, बिल्कुल मैं आपके सामने एक एक चीज़ दिखा रही हूँ, इसको किस तरह से मैं साफ़ कर रही हूँ।
और कितने आराम से देखिए ये हैंडल के पास का एरिया साफ हो गया है। तो ये देखिए जितनी आसानी से मैं जितनी परतें निकाल सकती थी तो वो मैंने निकाल दिया। अंदर की तरफ भी देखिए मैं इसको स्क्रैच कर रही हूँ, आराम से निकलता जा रहा है। तो ये देखिए काफ़ी हद तक लगभग आप समझ सकते हैं कि फिफ्टी परसेंट जो है, फिफ्टी परसेंट से भी ज़्यादा जो है जो था कालापन वो निकाल दिया। तो ये देखिए कितना सारा निकला है, मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए काली काली जो परत थी वो इस तरह से हमने निकाल दी है, लेकिन अभी थोड़ी बहुत बची हुई है, चिपकी हुई है। तो ये बर्तन थोड़ा ठंडा हो गया है, तो मैं इसको एक बार और गर्म करूँगी गैस के ऊपर रख के, क्योंकि जो बची कुची परत है वो भी आसानी से निकल जाएगी। तो मैंने इसको गैस के ऊपर फिर से रख दिया है। मैं इसको फिर से दो तीन मिनट के लिए खूब तेज़ गर्म करूँगी। जब इसमें धुआं आने लगेगा तो मैं फिर इसको सेम उसी तरीके से चाकू की सहायता से, किसी कपड़े से पकड़ के या पकड़न से पकड़ के मैं इसको स्क्रैच कर करके निकालूंगी। तो aluminium की कढ़ाई में आपकी कोई भी मोटी सी परत जमी हो तो ये जो तरीका मैंने आपके साथ शेयर किया है, इस तरह से आप पूरी जो मोटी वाली परत होती है जमी हुई जली हुई उसको निकालने में यही एक तरीका सबसे कारगर है। तो ये देखिए पूरे बर्तन की मैंने कालिक निकाल दी है और पूरी परत निकल चुकी है। अब बची हुई गंदगी साफ करने के लिए मैं एक बड़ा सा भगोना ले रही हूँ, कोई भी बर्तन ले रही हूँ, उसमें खूब सारा पानी डाल रही हूँ। ठीक है, पानी डाल दिया है। अब ये जो बर्तन है, ये मेरा बर्तन फ्राई पैन है एल्युमिनियम का, ये छोटा है तो ये इस पूरे भगोने में अच्छे से सेट हो जाएगा, डूब जाएगा। तो देखिए काफ़ी हद तक सफाई हो चुकी है, बस बीस परसेंट की गंदगी बची हुई है, बीस टू थर्टी परसेंट की गंदगी बची जिसे हम साफ़ करेंगे। तो मैं ये देखिए बर्तन पूरा जो है पानी में डूब गया है। तो इसी तरह से आप भी जो भी चीज़ में इसको उबालें तो वो उसमें बर्तन पूरा डूबा हुआ होना चाहिए। यहाँ पे सबसे पहला इंग्रेडिएंट मैं डाल रही हूँ बेकिंग सोडा। सबसे पावरफुल इंग्रेडिएंट होता है बेकिंग सोडा, जो कि ये जमी हुई गंदी गंदगी को साफ करने में काम आता है। दो से तीन चम्मच आप डाल दीजिए, जिस हिसाब से आपका बर्तन गंदा उस हिसाब से आप डाल दीजिए बेकिंग सोडा। इसी के साथ मेरे पास नींबू के छिलके थे तो वो मैं डाल दे रही हूँ। मैं नींबू का रस नहीं डाल रही हूँ, सिर्फ नींबू के यूज़ किए हुए छिलके मैंने डाल दिए निचोड़े हुए। वाइट विनेगर सबके घर में होता है सिरका, ये आप एक कप के करीब भर के डाल दीजिए। तो देखिए सिरका डाल दी, कैसे झाग सा पैदा हो गया है। अगर आपके पास इनो का सैशे है तो इनो भी डाल सकते हैं, अगर नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, बिना इनो के भी साफ़ हो जाएगा। लेकिन मेरे पास था तो मैं इसको डाल दे रही हूँ, क्योंकि ये बर्तन बहुत सालों का पुराना गंदा बर्तन है, तो मैंने इसमें एक पाउच इनो का डाल दिया है। नमक डाल रही हूँ एक से दो चम्मच भर के। नमक भी गंदगी को साफ़ करने में बहुत हेल्प करता है। इसी के साथ डिटर्जेंट पाउडर डाल दे रही हूँ दो से तीन चम्मच। तो ये सारे इंग्रेडिएंट्स क्या करेंगे, कि जैसे जैसे ये गर्म होगा पानी, ये सारी जो गंदगी उसको फुला देंगे। जब ये गंदगी बर्तन से अलग हो जाएगी, फूल जाएगी, तो इसको साफ़ करना बहुत आसान हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने सब चीज़ों को अच्छे से मिला दिया है। दोस्तों, आप लोगों का बर्तन बड़ा है, कढ़ाई बड़ी है या भगोना बड़ा है जो कि बहुत गंदा है, उसे साफ़ करने के लिए आप क्या करें, बाल्टी ले या बड़ा सा कोई टब ले लीजिए, उसमें गर्म पानी लीजिए, खूब खौलता हुआ गर्म पानी डाल दीजिए और सारे जितने भी इंग्रेडिएंट्स मैंने आपको बताए हैं, नींबू, विनेगर, बेकिंग सोडा, नमक, डिटर्जेंट पाउडर, इनो, ये सब डाल दीजिए और गर्म पानी के साथ इस बर्तन को डुबा के पूरी रात रख दीजिए। सुबह जब आप इसे साफ़ करेंगे तो ये बहुत आसानी से साफ़ हो जाएगा। इसको भिगा के लगभग आठ से दस घंटे आपको छोड़ना है। मेरा बर्तन काफ़ी छोटा है तो ये भगोने में आ गया, तो मैं इसको आधे घंटे बॉईल करूंगी और उसके बाद मैं इसे साफ़ करूंगी। आधे घंटे तक मैंने इसको खूब अच्छे से उबाला, बॉईल किया और धीरे धीरे जो उबाल आ रही थी वो देखिए बर्तन को पूरा ऊपर तक ढक दी है। तो यहाँ पे लगभग आधे घंटे मैंने इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे खूब अच्छे से बॉईल कर लिया है। पूरी गंदगी अच्छे से फूल गई है, बर्तन भी काफ़ी गर्म है, तो यहाँ पे देखिए गंदगी ऊपर तक आ गई है, आप देख सकते हैं। अब मैं इस बर्तन को एक पकड़न की सहायता से निकालूंगी, बिल्कुल संभालते हुए, अपने को बचाते हुए आप इस बर्तन को निकालिएगा। अब जब मैं ये सारी गंदगी को हमने अच्छे से फुला दिया है, तब हम इसको रगड़ रगड़ के साफ़ करेंगे। यहाँ पे मेरे पास देखिए ये सैंड पेपर है, रेगमाल, जो कि आपको हार्डवेयर की शॉप पे आसानी से मिल जाएगा। साथ ही में ये स्टील वाला जूना है जो कि बहुत अच्छे से बर्तनों को चमकाने में हेल्प करता है। गर्म पानी को फेंकिएगा नहीं, वो देखिए साइड में भगोने में मैंने गर्म पानी रखा है, उसमें डिप करके और जो भी बिम बार या बिम लिक्विड या जो भी आप यूज़ करते हैं बर्तन साफ़ करने वाला साबुन, उसको मैंने थोड़ा सा लिया। कपड़े से बर्तन को पकड़ के हल्के हाथों से आप इसको अच्छे से स्क्रैच कर कर के साफ़ करिए, ये धीरे धीरे साफ़ हो जाएगा। ठीक है, या तो आप जूने से साफ़ करिए या फिर आप सैंड पेपर से साफ़ करिए। देखिए मैं सैंड पेपर से साफ़ कर रही हूँ। सैंड पेपर से ना बहुत आसानी से हम रगड़ते हैं ना तो बड़ी जल्दी साफ़ हो जाता है, चार पाँच सेकंड में ही साफ़ हो जाता है। तो ये देखिए कितने अच्छे से गंदगी निकल रही है। तो ये जो काली काली बची कुची दूर दूर छिटक छिटक के जो गंदगी है ना, इसको हम सैंड पेपर से ही साफ़ करेंगे। देखिए अब मैं आपको पूरा सबूत, पूरा प्रूफ दे रही हूँ। ये छोटे छोटे काले काले दाग हैं, इसको मैं अब साफ़ करूँगी इससे, सैंड पेपर से। तो मैंने पहले कपड़े से इस बर्तन को पोंछ लिया था जिससे कि आपको दिखाई दे अच्छे से साफ तरीके से। तो ये देखिए मैंने उसको रगड़ा और रगड़ रही हूँ, जैसे कि हम कॉपी पे पेंसिल से लिखते हैं और रबड़ से मिटाते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से ये सैंड पेपर भी मिटा दे रहा है ये ज़िद्दी काले दाग को। तो ये देखिए है ना आपके सामने प्रूफ। तो बिल्कुल इसी तरीके से अब हम जो छोटे छोटे से जो दाग है थोड़ा थोड़ा पानी लगाएंगे, वही जो पानी जो गरम गरम पानी था उसको लगा लगा के इस सैंड पेपर से रगड़ रगड़ के हम इसे साफ़ कर देंगे।
तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ कि इसको रगड़ने में मुझे लगभग आधा घंटा लगा। कोई झूठ नहीं है, कोई फेक नहीं है, बिल्कुल सच्ची बात है। इसको रगड़ने में देखिए टाइम तो लगेगा ही, कोई भी ऐसा जादू नहीं है कि फटाफट साफ हो जाता है। तो ये देखिए हल्के फुल्के छोटे छोटे जो दाग हैं उनको भी मैं सैंड पेपर से रगड़ रही हूँ और फटाफट ये साफ हो जा रहा है। पूरी मैंने कालिक इसकी छुड़ा दी है। क्योंकि ये बर्तन बहुत सालों पुराना बर्तन गंदा था, ये मेरी मेड का बर्तन है, जैसा कि मैंने आपको वीडियो में पहले ही बता दिया था, ये मेरी मेड का बर्तन है, ये बहुत ज़्यादा गंदा है, तो इसको साफ़ करने में मुझे थोड़ी सी मेहनत लगी है। लेकिन अगर आपका aluminium ki kadhai बर्तन कम गंदा है तो इस विधि से वो बहुत जल्दी साफ़ हो जाएगा। दस से पंद्रह मिनट लगता है, फटाफट सैंड पेपर की सहायता से बहुत आराम से रगड़ के साफ़ हो जाता है।
तो यहाँ पे बर्तन को रगड़ के मैंने साफ़ कर लिया है। अब हम इसको पानी से धो देंगे और ये चकाचक चमक जाएगा बिल्कुल नए जैसा। जो छोटे मोटे दाग हैं काले, वो रोज़ रोज़ बर्तन धुलेगा, यूज़ होगा तो वैसे ही साफ़ हो जाएगा। तो जो ये तरीका मैंने आपको बताया ये बहुत ही आसान और बिल्कुल ऑथेंटिक तरीका है। आप लोगों की फरमाइश पे मैं ये वीडियो आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। उम्मीद करती हूँ कि मेरी आज की ये कोशिश, मेरी ये मेहनत आप लोग को ज़रूर पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक करने में, वीडियो को शेयर करने में और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने में बिल्कुल भी कंजूसी मत करिएगा।
aluminium के बर्तन को साफ़ करने का तरीका मैंने आपको बताया, लेकिन ये चुटकी में साफ़ नहीं हुआ, ये भी मैं आपको क्लियर कर दे रही हूँ। इसको साफ़ करने के लिए लगभग मुझे आधा घंटा लगा है। बर्तन आपका कितना गंदा है, वो कितना पुराना गंदा है, इसकी गंदगी पे डिपेंड करता है कि उसको साफ़ करने में आपको कितनी मेहनत लगेगी या फिर कितना समय लगेगा। लेकिन जो भी तरीका मैंने आपके साथ शेयर किया है ये बिल्कुल सही और सटीक तरीका है। इस तरह से आप अपने aluminium के बर्तन को, कढ़ाई को, भगोने को साफ़ कर सकते हैं जो सालों से गंदे पड़े हैं। तो उम्मीद करती हूँ मेरी आज की ये कोशिश, मेरा ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मेरे प्यारे से यूट्यूब परिवार का आप सदस्य बने। अपना ख्याल रखिए, मैं फिर मिलूंगी एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.